हेलो welcome you all आज है सात अगस्त और आप सभी के लाए फिर से एक इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर शेयर्स के बारे में। तो देखिए, टाटा मोटर शेयर लगातार पिछले चार दिनों से अपवर्ड मूवमेंट में हमारे को देखने को मिल रहा है। एक तो इसके रिजल्ट्स उससे पहले खराब आए थे, स्टिल ब्रोकरेज हाउस वाले इसमें कहीं ना कहीं पॉजिटिव थे और उन्होंने बाई रेटिंग दी थी और टारगेट्स भी लगभग 135 के अराउंड देते हुए नजर आए थे, क्योंकि उनका मानना है कि इसको जो एक्सपेंसेस हैं इस कंपनी के वो इन्होंने सिग्निफिकेंटली कम किए हैं एज़ कंपेयर टू इनके पिछले क्वार्टर से, और वहीं फ्री कैश फ्लो भी कंपनी के पास अच्छा वेल मेंटेन्ड है, जो लगभग क्वार्टर फोर 2021 तक के लिए इनके पास सफिशिएंट है। और वहीं धीरे धीरे क्वार्टर फोर तक ये Tata motor from loss to profit convert हो करता हुआ देखने को मिलेगा, जिसके कारण वो इसमें अभी तक बुलिश बने हुए हैं। वही कारण है कि शेयर में हमारे को ऑसम रैली देखने को मिली है पिछले चार दिनों में। डिस्पाइट हमारे को अगर हम बात करें तो निफ्टी भी हमारे को थोड़ा बहुत प्रेशर में देखने को मिल रहा है, पर TATA MOTORS की बात करें तो ये स्ट्रांग बनता हुआ हमारे को देखने को मिल रहा है। तो अब आ रही है इसमें बात इन्वेस्टमेंट लगभग 2040 करोड़ की, जो आपके साथ एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन में रखना चाहूँगा। और साथ ही साथ चार्ट्स पे भी अच्छे पैटर्न बने हैं जो डेफिनेटली हम जैसे रिटेल निवेशकों को देखने चाहिए, क्योंकि ये लगातार चढ़ तो रहा है पर इसको कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस फेस करेगा, वो हमारे को डेफिनेटली ध्यान में रखना है, क्योंकि ये रेजिस्टेंस क्रॉस करते ही इसमें अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट हमारे को देखने को मिल सकता है। तो टाटा मोटर की आगे बात करने से पहले मैं चाहूँगा आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपके हर एक लाइक से मुझे मिलता है मोटिवेशन आपके लिए रेगुलर कंटेंट्स लाने के लिए। और साथ ही साथ कमेंट सेक्शंस में आप अपनी क्वेरीज भी रख सकते हैं। तो चलते हैं इसकी न्यूज़ पे, और आपके सामने लाया हूँ मैं इसकी जो ये न्यूज़ है, टाटा मोटर को एक क्लियरेंस मिली है कर्नाटका गवर्नमेंट्स के थ्रू, जिसके थ्रू ये इन्वेस्टमेंट लगभग 2040 करोड़ की बातें हो रही है इन ऑटोमोबाइल प्लांट्स जो है धारवाड़ में इन नॉर्थ कर्नाटका। तो ये टाटा मोटर इस डील के पीछे, इस क्लियरेंस के पीछे काफ़ी पहले से पड़ता हुआ नजर आया है, क्योंकि अगर ये जो धारवाड़ का ये एरिया है इसमें लगभग 326 एकड़ की ज़मीन है जो पहले लगभग यूज़ की जा रही थी वेंडर्स से, जिसमें प्लांट की जा रही थी luxury buses and light commercial vehicles. तो ये जो एरिया है इसकी वजह से कर्नाटका में अगर बात करें तो बहुत सारी कंपनीज ने इन्वेस्ट कर चुके हैं। अगर इन्वेस्टमेंट का आप अमाउंट देखोगे तीन लाख पाँच हज़ार तीन सौ इक्कीस पॉइंट वन करोड़ के आसपास हमारे को देखने को मिल रहा है। तो हैवी पैसा अभी कर्नाटका में लगाया जा रहा है और लगभग प्रोजेक्ट्स भी देखोगे तो 138, क्योंकि यहाँ पे अभी सब फैसिलिटीज़ है और एरियाज़ वाले भी नज़दीक पड़ रहे हैं, और इसीलिए कहीं ना कहीं सारी की सारी कंपनीज़ इन एरियाओं में इन्वेस्ट करना चाहती है, अपने प्लांट्स ग्रो अप करना चाहती है। और वहीं अब टाटा मोटर को ये क्लियरेंस मिल चुका है, है कि ये इतना इन्वेस्ट कर सकते हैं और अपनी मैन्युफैक्चरिंग वाले इस बड़े एरिए में आराम से करते हुए नज़र आ सकते हैं। तो कहीं ना कहीं TATA MOTORS के लिए बोलेंगे बहुत अच्छी बात है कि ये जो चाहते थे, जो इनके मैनेजमेंट के डिसीजंस थे, जहाँ ये अपना पैसा लगाना चाहते थे, वो एरिए में इनको क्लियरेंस मिलती हुई नज़र आ रही है। तो और वहीं अगर हम बात करेंगे अगर इसकी कुछ डिलीवरीज़ की, तो आप डिलीवरीज़ देखोगे भैया न्यूज़ तो आई थी इसमें अच्छी, ब्रोकरेज दिए थे बड़े बड़े टारगेट और डिलीवरीज़ हमारे को उतनी परसेंटेज से देखने को नहीं मिल रही है, जो डेफिनेटली हमारे को एक नोटिस में रखना चाहिए। अगर आप देखोगे जुलाई थर्ड से लेकर आपको डाटा मैं दिखा रहा हूँ, उन्नीस परसेंट मैक्स ट्वेंटी परसेंट हमारे को देखने को मिल रहा है, वो भी ट्वेंटी फोर जुलाई को। उसके बाद आप below the average twenty percent की हमारे को डिलीवरीज देखने को मिलेगी। कहीं कल छः तारीख को भी वही डिलीवरीज देखने को मिल रही थी, पर अगर आप देखोगे तो प्राइस कॉन्टीन्यूसली इंक्रीज मूवमेंट में हमारे को देखने को मिल रहा है despite of the low deliveries. और वहीं अगर आज डिलीवरीज की बातें करें तो लगभग तीन बजे तक फिर से सतारह परसेंट भैया डिलीवरीज लो लो हो रही है, पर शेयर धीरे धीरे अपर मूवमेंट में हमारे को देखने को मिल रहा है। और वहीं आज इसमें टू पॉइंट्स हमारे को इसमें अपर मूवमेंट भी देखने को मिली। अगर हम इसके वनडे के चार्ट में और चार्ट पे एनालाइज करें तो आपको साफ दिख रहा होगा कि अपने टू हंड्रेड डेज के ई एम एस के आसपास पहुंच चुका है, जहां इसको रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। वहीं twenty, fifty and hundred days के ई एम ए के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है, जो दिखा रहा है शेयर में है टोटल स्ट्रेंथ। तो आपको इस लेवल पे डेफिनेटली नज़र रखनी चाहिए, जो लगभग हमारे को एक सौ उन्नीस पॉइंट लगभग सिक्सटी सेवन पैसे के आसपास पड़ता हुआ ये नज़र आ रहा है। वहीं अगर हम इसमें पैटर्न देखें तो पिछले पैटर्न में इस जिगजैग पैटर्न में ट्रेड कर रहा था और ब्रेकआउट देखने को मिला ड्यू टू this news, जो ब्रोकरेजेस वाले इसके रिजल्ट्स के बाद इसमें स्टिल बाइंग मूवमेंट पे थे और एक कॉन्टिन्यूसली अप ट्रेड पे जाता हुआ देखने को मिल रहा है। और आप ये लाइन देख रहे हो ग्रीन कलर की, ये डॉटेड डेटेड है, तो ये आज की प्राइस की, पर लास्ट टाइम भी ये यहीं से रिजेक्ट होता हुआ हमारे को देखने को मिला। तो साफ बात ये है कि अगर ये अपना प्रीवियस हाई ये तोड़ दे और अपने 200 डेज के ई एम एस के ऊपर निकल जाए तो हम जो ब्रोकरेजेस एजेंसीज ने या फर्म्स ने इसमें जो टारगेट्स दिए हैं वो शॉर्ट टर्म में अचीव होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो आपकी सारी की सारी निगाहें 200 डेज ई एम ए और ये इसका जो लास्ट हाई था, जो ऑलमोस्ट ये सेम प्राइस है, इससे जस्ट लगभग वन नाइन, वन हंड्रेड नाइनटीन कुछ समथिंग पैसा है, इस पर आपको नज़र रखनी है और यही प्राइस ब्रेकआउट होने पे हमारे को इसमें काफ़ी अच्छा बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। पर वहीं अगर वॉल्यूम्स को देखें तो वॉल्यूम्स स्पाइक्स डाउनवर्ड्स हमारे को देखने को मिल रहे हैं, मतलब बायर्स कहीं ना कहीं लूज करते हुए भी नज़र आ रहे हैं। आज अबव the average हमारे को इसमें वॉल्यूम्स देखने को मिले, तो आपको ऐसा नहीं कि आंख बंद कर ले लेना है यहाँ पे कि भैया ये तो रॉकेट बन रहा है, जाएगा जाएगा ऊपर, क्योंकि आपने देखा होगा मैक्सिमम शेयर्स अभी 200 डेज़ के ई एम एस के पास फर्स्ट टाइम रिजेक्ट होते हुए हमारे को देखने को भी मिलते हैं। और वहीं अब बात करते हैं इसके बॉलिंजर बैंड की, देखिए देखिए बॉलिंजर बैंड के भी अपर बैंड पे चला है, कुछ इस तरह का नज़ारा इसमें देखने को मिल सकता है अगर ये अपने 200 डेज़ की ई एम ए और अपने लास्ट हाई को तोड़ता हुआ नजर आएगा। और वहीं अगर हम टारगेट्स करें जो ब्रोकरेजेस व्यूज़ वाले दे रहे थे वो लगभग एक सौ पैंतीस के ऊपर थे, तो मुझे लगता है ये 132 तक जाता हुआ देखने को मिल सकता है। और वहीं रेजिस्टेंस अगर देखें तो 200 पाइवेट, फिर इसके पैटर्न सेम एक इंडिकेशन कर रहे हैं जो 119 और 120 में बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये प्राइस इसमें क्रॉस होना ज़रूरी है, अगर इसको ये प्राइजेज एटलीस्ट टच करने हैं तो, मतलब कि वो द विद द स्पाइक। और वहीं अब इसकी बात करेंगे तो आर एस आई की, आर एस आई एक गुड पोजीशन पे है, सिक्सटी सेवन फिफ्टी के ओवर है, मेन की शेयर में स्ट्रेंथ है। और मैकडी ने तो जब इसमें ये रिजल्ट्स आए थे और उसके अगले दिन हमारे को एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला था, तो मैकडी ने वहीं कंफर्मेशन दे दी थी कि इसमें बुलिश क्रॉस ओवर हो चुका है और शेयर में हमारे को तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो देखिए टाटा मोटर में तेज़ी है विद द लो डिलीवरीज और 200 डेज की ईएमए इसके पास है जो इसमें क्रिटिकल है, ये क्रॉस होता है तो ब्रोकरेजेस के दिए हुए टारगेट हमारे को बहुत ही जल्द अचीव होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो लगाओ informative, please support, subscribe the channel, like कीजिए यार वीडियो को, मोटिवेशन मिलता है। कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी रखिए, डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा, मेरा जॉब बनता है। And thank you for watching the video.